नीगास कार्ज में तेघे लाने के लिए NDA घटकदल करेंगे common minimum program बिहार में नए सरकार के गठन के साथ ही NDA के सबी घटकदल मिलकर एक common minimum program बनाने की तैयारी शुरू करती है कैसे प्रदेश में विकास के कार्जों में तेजी लाई जा सके जिसमें BJP जदियू, हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा और VIP के सिर्ष नेतिरत आपस में बैठकर कौमन मिन्वन प्रोग्राम पर चर्चा गरेंगे माना जा रहा है कि अगले 5 साल में विकास के उन सभी कार्जों की पर मुक्ता दी जाएगी जो एंडिये की घटक दलों ने जनता से बादा किया है आपको बता दें कि इन कौमन मिन्वन प्रोग्राम में सभी घटक दलों के घोसना पत्रे में दिये गए बादों को सामिल किया गया है और विकास कार्जों को तेजी से सुरू करने पर जोर दिया जाएगा बिहार में नए सरकार के घटन के बाद अब मंतरी मंडल में बिस्तार की बात कही जा रही है इसके लिए यह माना जा रहा है कि एंडिये के सभी घटक दल आपस में मिलकर नए कबिनिट के बिस्तार में मंतरी मंडल का बटवारा करेंगे ताकि साक्षियों के बिच आपसी ताल मिल बना रहे और विकास के कार्ज जाजा से ज़्यादा हो सकें इंडिये में होने वाले common minimum program को लेकर प्रदेश में सियासत भी सुरू हो गई है जदियों नेता संजा सिह ने दावक करते हुए कहा है कि सभी दलों के नेता आपस में बैठ कर विकास कार्ज की नई रननीती बनाएंगे और विकास का नया कितिहास रचा जाएगा तो महागटबंदन ने common minimum program पर भी सवाल खड़ा कर दिया है कॉंग्रेस नेता राजेस रठावर ने सवाल खड़ा करते हुए कहा है कि दरसल यह बीजेपी के नितियों को लागो करने की कोशिशा नितिश कुमार अब जब सोतंत्र होकर अपना एजेंडा चलाते रहे पर अब BJP के नितियों को लागू करने के लिए मजबूर है इधर इस पूरे मामले पर राज़त निता सुबोध राई ने कहा है कि पिछले 15 सालों से जब साथ मिलकर विकास का नहीं कर पाये भृष्टाचार का बुरबाला रहा तो नए बनने वाले कॉमन मिन्वन प्रोग्राम से क्या होगा उन्होंने कहा कि चुनाब के दोरान बीजेपी जदियू हम और बी आईपी के गोशना पत्र में बहुत बड़े बड़े बादे किये गए हैं जिसे पूरा करना नई सरकार की सबसे बड़ी चुनाबती होगी एंडिये के कॉमन मिन्वन प्रोग्राम में इन बिद्यों पर हो सकती है बात कॉमन मिन्वन प्रोग्राम में जिन एजेंडों पर जोर दिया जा रहा है उसमनी तीस कुमार कि साथ निस से टू पर मजबूती से काम करने की बात कही जा रही है इसके साथ ही हर खित तक पानी पहुँचाने का भी एजेंडा सामिल है। इसके बाद यातायात की सुविधा के लिए सभी सहरों में बाइपास बनाना हर गाउं तक बेहतर स्वास्त सुविधा पहुंचाना और बीजेपी के आत्म निर्वर बिहार के बिकास कौार्व को भी पूरा करना है। उसमें साल 2024 तक दरभंगा, एमस शुरू करना, धान और गेहों के बाद दलहन की खरीद MSP दरपर करने की बात कही गई है। के साथ मुझे दिजय अजाजत धन्यवाद।